अपना बिजनेस
मैट्रिक और इंटर के छात्रों के लिए काफ़ी खुशखबरी वाला न्यूज़ है। आज की इस वीडियो में जानेंगे कि मैट्रिक और इंटर का रिजल्ट कब आएगा। यहाँ पर ऑफिशियल न्यूज़ के अनुसार जानेंगे कि Matric inter का रिजल्ट कब तक आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड इंटर मूल्यांकन अंतिम चरण में जाने कब तक आ सकते हैं नतीजे। और जो भी क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं उनके लिए काफ़ी खुश होने का समय है, क्योंकि उनके मूल्यांकन कार्य को बंद नहीं किया गया है, न ही इंटर के मूल्यांकन कार्य को बंद किया गया, इसलिए रिजल्ट समय से ही आएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं न्यूज़ के अनुसार मूल्यांकन कार्य को बंद करने की मांग सिर्फ मांग हुई, लेकिन मूल्यांकन कार्य को बंद बंद नहीं किया गया है। बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष केदारनाथ पांडे व महासचिव शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ने संयुक्त बयान में कहा कि सरकार द्वारा स्कूल तो बंद कर दिए गए, लेकिन इंटर व मैट्रिक का मूल्यांकन कार्य स्थगित नहीं किया गया है। शिक्षकों की जान के प्रति सरकार लापरवाही क्यों कर रही है? यानी सभी शिक्षक संघ मांग कर रहे हैं कि बंद किया जाए, लेकिन किया नहीं गया। उन्होंने शिक्षकों से मूल्यांकन कार्य बहिष्कार करने का आह्वान किया है। दूसरी ओर धरना प्रदर्शन की जगह सभागार या सभा भवन में सभाएं होगी। और यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड इंटर मूल्यांकन अंतिम चरण में जाने कब आ सकते हैं नतीजे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि बिहार बोर्ड इंटर मूल्यांकन अंतिम चरण में है। पटना जिले के केंद्रों पर मूल्यांकन लगभग समाप्त हो चुका है। अब दूसरे जिले से उत्तर पुस्तिका मंगवाकर पटना जिले के मूल्यांकन केंद्रों पर जांच करवाई जा रही है। यानी उत्तर पुस्तिका जो है कि दूसरे जिले में जहां पर बच गया है वहां से मंगवा करके पटना में जांच करवाई जा रही है। ऐसे में कहा जा सकता है कि बिहार बोर्ड नतीजे समय पर ही जारी हो सकते हैं। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट एवं वार्षिक माध्यमिक वार्षिक माध्यमिक आपको दसवीं हो गया परीक्षा 2020 का परीक्षा फल मार्च अप्रैल माह में जारी होगा। ये बिहार बोर्ड का ऑफिशियल न्यूज है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ऑफिशियल न्यूज़ के अनुसार यानी इंटर का रिजल्ट मार्च में और मैट्रिक का रिजल्ट जो है अप्रैल में जारी होगा। अब पटना जिला शिक्षा कार्यालय की माने तो एक लाख कॉपियाँ अभी अन्य जिलों से आई हैं। ज्ञात हो कि पटना जिले में इंटर की तीन लाख कॉपियों की जांच होनी थी। इंटर मूल्यांकन पहले नौ मार्च तक समाप्त होना निर्धारित था, लेकिन आप लोग भी जानते हैं कि डेट को आगे बढ़ाया गया, चौदह मार्च तक किया गया था। आनंद किशोर ने बताया कि समिति द्वारा इंटर एवं वार्षिक माध्यमिक परीक्षा का रिजल्ट समय पर ही जारी किया जाएगा। हालांकि इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन पहले से ही शुरू हो चुका है। बताया जा रहा है कि अधिकतर केंद्रों पर पचास फीसदी से भी कम शिक्षकों ने मूल्यांकन में योगदान दिया है। वहीं मैट्रिक मूल्यांकन सत्रह मार्च तक समाप्त करना है, लेकिन इस पर शिक्षकों की हड़ताल का असर दिख रहा है। पटना जिला शिक्षा कार्यालय की माने तो बारह मूल्यांकन केंद्रों पर छब्बीस सौ पचास परीक्षकों की मूल्यांकन में लगाया गया है। अब तक चौदह सौ इक्यासी परीक्षकों ने ही योगदान दिया है। इससे मैट्रिक मूल्यांकन में देरी हो रही है। सूत्रों की सूत्रों के अनुसार आठ लाख से आठ लाख में अब तक दो लाख उत्तर पुस्तिका का की ही जांच हो पाई है। तो देख सकते हैं कि पटना में जो आठ लाख की कॉपी, आठ लाख कॉपी है, उसमें जो है आपको दो लाख उत्तर पुस्तिका की ही जांच हो पाई है। मैट्रिक मूल्यांकन में योगदान नहीं देने पर अब तक 120 परीक्षकों पर प्राथमिकी भी दर्ज कराई जा चुकी है। तो अब जो है कि ये दो लाख से अधिक चार लाख तक पहुंच गया होगा, क्योंकि ये चौदह मार्च की न्यूज़ है। तो इस प्रकार से आप जान चुके हैं कि मैट्रिक की मूल्यांकन कार्य भी अब अंतिम चरण में है, दो चार दिन और बढ़ाए जा सकते हैं। Matric inter result से संबंधित सभी जानकारी हेतु इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।